Guys welcome back to Vikram tutorial. आज grammar के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट माना जाता है उसका नाम है syntax, यानी Subject Verb Agreement या Subject Verb Concord जो बोला जाता है। खतरनाक से भी खतरनाक इंपॉर्टेंट टॉपिक है मेरे प्यारे स्टूडेंट्स और मेरे प्यारे दोस्तों, या जो भी भाई बहन देखते होंगे उनके लिए खतरनाक टॉपिक होने वाला है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आप लोग को बताते हैं सारे चीजों को एकदम अच्छे से। पहला चीज है syntax का क्या मीनिंग है। तो syntax का अर्थ है सब्जेक्ट और वर्ब के बीच में अग्रीमेंट का अध्ययन करना। syntax का मीनिंग क्या होता है? सब्जेक्ट और वर्ब के बीच में अग्रीमेंट का अध्ययन करना। सब्जेक्ट और वर्ब के अग्रीमेंट से तात्पर्य सब्जेक्ट उसके वचन यानी सिंगुलर या प्लुरल के अनुसार वर्ब का प्रयोग कैसे हम लगाते हैं, वही चीज को कहते हैं Subject Verb Agreement, यानी सब्जेक्ट वर्ब के बीच में एक समझौता यानी अग्रीमेंट। जैसे आप लोग जानते भी हैं, जैसे कि Ram goes home, they play football. तो यहाँ पे राम गोज होम, राम के साथ क्या लगेगा? आपका सिंगुलर वर्ब लगेगा, सिंगुलर सब्जेक्ट सिंगुलर वर्ब लगेगा। They play football plural subject है तो प्लुरल वर्ब लगेगा। ध्यान दीजिएगा, जैसा सब्जेक्ट वैसा वर्ब, याद रखें। वर्ब का मूल रूप प्लुरल होता है, लेकिन इसके अंत में एस या ई एस का प्रयोग कर देने पर यह सिंगुलर हो जाता है। और उसी प्रकार अगर हम किसी भी नाउन में एस या एस लगा देते हैं तो वो प्लुरल बन जाता है, लेकिन वर्ब में उल्टा ही होता है। तो प्ले अगर प्लुरल है तो प्लेज आपका सिंगुलर हो जाएगा। अब सीधे हम बात, बात करते हैं रूल्स ऑफ अग्रीमेंट का, कि कैसे हम क्या-क्या अग्रीमेंट याद रखेंगे जिससे कि आपका एग्जाम में एकदम आने वाला जो भी बात होगा आप आसानी से एरर को छांट सकेंगे और साथ ही साथ जितने भी इंप्रूवमेंट वाला सेंटेंस रहता है वहां पे भी आप आसानी से लगा पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला रूल्स, सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर वर्ब तथा प्लुरल सब्जेक्ट के साथ प्लुरल वर्ब का प्रयोग होता है। ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा, सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर वर्ब और प्लुरल वर्ब के साथ, सॉरी प्लुरल सब्जेक्ट के साथ प्लुरल वर्ब का प्रयोग होता है। अब यहाँ पे देख भी सकते हैं सी रीड ए बुक, अब लिख दिए सी रीड ए बुक, ये गलत हो गया, तो क्या हो जाएगा सही, सी रीड्स ए बुक। आगे बढ़ते हैं, दे प्लेज फुटबॉल, तो दे प्लेज फुटबॉल नहीं होगा, क्यों होगा? क्योंकि दे प्ले फुटबॉल इसलिए होगा क्योंकि प्लुरल सब्जेक्ट के साथ प्लुरल वर्ब का प्रयोग होता है। हम कंटिन्यू वीडियो को आप लोग के लिए डाल रहे हैं, तो आप लोग कंटिन्यू देखें और अपना प्रॉब्लम को कमेंट बॉक्स में जरूर से जरूर रखें और वीडियो का फायदा जरूर उठाएं, क्योंकि हम आपके लिए, आपके बेहतरीन जीवन बनाने के लिए आपके लिए बना रहे हैं। तो चलिए हमारा दूसरा पॉइंट है, यदि दो नाउन्स या प्रोनाउन एंड से जुड़े हो तो उनके साथ प्लुरल वर्ब का प्रयोग होता है। यदि दो नाउन या प्रोनाउन एंड से जुड़े हो तो उनके साथ प्लुरल वर्ब का प्रयोग होता है। जैसे राम एंड श्याम, तो इज नहीं लगाना है, क्या लगा देना, आर, तो Ram and Shyam are friends. इसी प्रकार you and I am solving the problem, नहीं, you and I are solving the problem.
अब कुछ चीज याद भी रखना है, लेकिन एंड से जुड़ने के बावजूद एक ही व्यक्ति या वस्तु का बोध कराते हो तो उनके साथ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होता है, जैसे ब्रेड एंड बटर। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, बहुत ही खतरनाक खतरनाक इंपॉर्टेंट है। Bread and butter is my favourite food, ये आपका सही है। क्यों? क्योंकि ब्रेड एंड बटर एक ही चीज को शो कर रहा है। उसी प्रकार slow and steady wins the race, ये भी आपका बिल्कुल सही है। तो ध्यान दीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट। कुछ ऐसे नाउन का युग्म भी नीचे में दिया गया है, rice and curry, horse and carriage, hammer and sickle, crown and glory, और भी बहुत सारे हो सकते हैं, बट इतना आप लोग कम से कम ध्यान दीजिएगा क्योंकि ये लगातार पूछने वाले चीजें हैं। ईच या एवरी का प्रयोग किसी भी तरह से किया जाए, खतरनाक पॉइंट, ध्यान दीजिए, ये खतरनाक पॉइंट है। ईच या एवरी के प्रयोग किसी भी तरह से किया जाए, इसके साथ हमेशा क्या होगा, सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होगा। क्या होगा मेरे प्यारे स्टूडेंट, मेरे प्यारे, प्यारे भाई बहन, क्या होगा, सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होगा। जैसे each student and each teacher are lazy, तो ये क्या है, गलत है। Each student and each teacher is lazy, correct इसका हो जाएगा, क्योंकि ईच के साथ किसी भी तरह का आप, अ, सब्जेक्ट यूज कर लीजिए, हमेशा सिंगुलर वर्ब ही यूज होगा। Each and every women have come, तो यहाँ पे हो जाएगा each and every women has come, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, हम सब यहाँ पे आप दिखा भी दे रहे हैं। इसी प्रकार each of, each of the six boys, आप बॉयज देख लिए तो यहाँ पे आर नहीं लगा दीजिएगा, ईच के अकॉर्डिंग लगेगा, तो ईच के साथ क्या लग जाएगा, यहाँ पे ईच लग जाएगा। Each of the six boys is dull. Every one, पुनः every one of the ten girls are beautiful, तो ये गलत है। तो every one of the ten girls is beautiful, खतरनाक से भी खतरनाक पॉइंट है। और जितना भी हम आप लोग के लिए वीडियो डालते हैं ना, सारा खतरनाक लाते हैं, बट भले आप लोग नहीं देखते हैं, आप उतना प्यार नहीं देते जितना हम आप लोग के लिए जितना करते हैं उतना आप लोग प्यार नहीं देते हैं। आप लोग वीडियो को ना शेयर करते हैं, ना वीडियो को पूरा देखते हैं, ना वीडियो को फैलाते हैं, ना वीडियो को उतना आप कमेंट वीडियो में बताते हैं कि क्या प्रॉब्लम रहता है, सिर्फ और सिर्फ थोड़ा सा देख लेते हैं, स्किप करते हैं। ये बहुत ही डेंजरस चीजें हैं जो आप लोग करते हैं। प्लीज थोड़ा सा प्यार दें जिससे हम मोटिवेट हो सकें आप लोग के लिए और भी जबरदस्त वीडियो आप लोग के लिए बनाना चाहते हैं, बट आप लोग ही क्या कहें, खैर छोड़िए, फिर भी हम आप लोग के लिए लगातार वीडियो लाते ही रहते हैं। One of, either of, neither of, the number of के बाद प्लूरल नाउन तथा सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होता है। खतरनाक पॉइंट ये भी है। One of, either of, neither of, the number of plus plural noun plus singular verb. ध्यान दीजिएगा सिंगुलर वर्ब, जैसे one of the boys are very intelligent, ये गलत है, क्या हो जाएगा, one of the boys is very intelligent. तो यहाँ पे आप देख भी सकते हैं one of the boys is very intelligent, जो ऊपर, अ, आपको देख सके। पुनः either of the teachers are increasing, तो क्या हो जाएगा इसका, either of the teachers is, अ, आपका क्या हो जाएगा, इज ग्रीडी, ठीक है, यहाँ पे ग्रीडी की जगह इंक्रीजिंग कर दिया था, ठीक है, तो थोड़ा ध्यान देना है। इसी आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे हम देख-, देखते हैं इसी प्रकार the number of boys are increasing, तो क्या हो जाएगा, the number of the boy is increasing. यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, खतरनाक से भी खतरनाक इंपॉर्टेंट है। याद रखें यहाँ पे the number of the boys हो जाएगा, ठीक है, थोड़ा सा ध्यान देना है। याद रखें ए नंबर ऑफ के, अ, सॉरी बॉय ही होगा, ए नंबर ऑफ के बाद प्लुरल नाउन या प्लुरल वर्ब का प्रयोग होता है। अब एग्जाम्पल यहाँ पे देख सकते हैं, a number of boys has participated, क्या हो जाएगा प्यारे students, a number of boys has participated, ये गलत है, a number of boys have participated, क्या हो जाएगा, a number of boys have participated. आगे बढ़ते पांचवा पॉइंट, पांचवा खतरनाक पॉइंट है ये वाला भी, हु विच दैट के बाद आने वाला वर्ब इसके ठीक पहले प्रयुक्त नाउन के नंबर के अनुसार होता है। ये आपको प्रोनाउन के अंदर में भी, भी हम बताए थे, तो बहुत ही खतरनाक पॉइंट है। और एक बार पुनः आप रिवीजन जब कीजिएगा तो आपको इस पर जितना भी क्वेश्चन आएगा आप आसानी से टैकल कर पाएंगे। क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट प्लस हु विच और दैट रहेगा तो उसके बाद वर्ब जो होगा वो उसके अनुसार लगेगा, ठीक है, सब्जेक्ट के अनुसार लगेगा। Example, one of the boys who is playing there is Sita's brother, ये गलत है, क्या आ जाएगा, one of the boys, boys के अनुसार लगेगा, और बॉयज के अनुसार लगेगा तो वहां पे आर प्लेइंग होगा। तो ये खतरनाक से खतरनाक इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्जाम में लगातार ये देखने को भी मिलता है। इसी प्रकार the man who are here is my friend, ये गलत है, तो हो जाएगा the man who is here is my friend. उसके बाद पुनः it is I who has help you, ये गलत है, it is I who have help you. तो ये सब आप लोग प्लीज से प्लीज रिवीजन कीजिए, नोट कीजिए, कॉपी निकालिए, पेन निकालिए और नोट करना शुरू कर दीजिए, लिख लीजिए और प्रैक्टिस करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि बार-बार यही सारी चीजों को परीक्षा में पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर यानी पॉइंट नंबर 6, दो नाउन्स या प्रोनाउंस यदि with, together with, as well as, besides, along with, like, in addition to इत्यादि से जुड़े हों तो वर्ब का प्रयोग पहले नाउन या प्रोनाउन के अनुसार होता है। ये डेंजरस इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिए, डेंजरस इंपॉर्टेंट है। दो नाउन या प्रोनाउन यदि with, together with, as well as, besides, along with, like, in addition to इत्यादि से जुड़े हों तो वर्ब का प्रयोग पहले नाउन या प्रोनाउन के अनुसार होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका बनाया हुआ subject plus with plus together with plus as well as plus along with plus subject to रहेगा, लेकिन वर्ब लगेगा किसके अनुसार, पहले सब्जेक्ट के अनुसार, याद रखिएगा। यहाँ पे इसका एग्जाम्पल भी देख सकते हैं, the thief as well as his sons were arrested, तो इसका करेक्ट क्या हो जाएगा, the thieves, the thief as well as his sons was arrested, क्योंकि थीफ के अनुसार यानी आपका क्या लगेगा, वर्ब लगेगा। He together with his friends are coming, ये गलत हो जाएगा, हिज फ्रेंड्स के अनुसार नहीं लगेगा बल्कि ही के अनुसार लगेगा, इसलिए वहां पे इज का प्रयोग होगा। इसी प्रकार parents as well as their sons was there, ये गलत हो जाएगा, तो इसका सही क्या हो जाएगा, parents as well as their sons were there.
आपका सही हो जाएगा। फिर आगे बढ़ते सातवां पॉइंट, ऑफ के बने, ऑफ से बने कलेक्शन नाउन के बाद प्लुरल नाउन तथा सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होता है। खतरनाक खतरनाक इंपॉर्टेंट है। ऑफ से बने कलेक्शन नाउन के बाद प्लुरल नाउन तथा सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होता है। जैसे a bunch of, a series of, a set of, a groups of, लगेगा कौन सी? प्लुरल नाउन, लेकिन लगेगा क्या? सिंगुलर वर्ब। तो यहाँ पे देख सकते हैं a set of question have been given, तो क्या हो जाएगा? A set of question has been given, आपका करेक्ट हो जाएगा। और आप जब जब लगातार अगर जो भी बात आप समझ नहीं पाते होंगे ना, जो सेंटेंस में आपको दिक्कत होता होगा ना, आप प्लीज मुझे कमेंट करके बताइए, हम उसको बेहतरीन ढंग से समझाएंगे। लेकिन पे-, जो क्वेश्चन आपको वीडियो बनाएंगे आपके लिए, वो एकदम कम समय में ज्यादा ज्यादा चीजों को बताएंगे। इसी प्रकार एक group of boys were found, तो क्या हो जाएगा? एक group of boys was found, ये आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं आठवां पॉइंट, प्रीपोजिशन के पहले जो नाउन आता है वही सब्जेक्ट माना जाता है तथा उसी के अनुसार वर्ब का प्रयोग होता है। Noun plus preposition plus noun equal आपका क्या हो जाएगा? वर्ब। तो ये पहला नाउन के अनुसार आपका वर्ब का प्रयोग होगा। जैसे the books of Ram has lost, ये क्या हो जाएगा? गलत। The books of Ram have lost, ये आप लोग प्लीज ध्यान दीजिएगा, इस सब चीज को ध्यान देने की जरूरत है आप लोग को, ठीक है ना। क्या हो जाएगा? The books of Ram have lost. आगे बढ़ते याद रखें, यदि वाक्य में एक से अधिक प्रीपोजिशन हो तो पहले प्रीपोजिशन के पहले प्रयुक्त नाउन या प्रोनाउन के अनुसार ही वर्ब का प्रयोग होता है। जैसे noun plus preposition plus noun plus preposition plus noun plus, तो ये हो जाएगा पहले जो नाउन है उसी के अनुसार वर्ब लगाना है, और इसको सेंटेंस के थ्रू समझते हैं। जैसे यहाँ पे एग्जांपल आप देख सकते हैं, the habit of most of the people in different countries, तो क्या हो जाएगा आपका? देखिए कितना प्रीपोजिशन है, तीन चार प्रीपोजिशन, लेकिन लगेगा किसके अनुसार? लगेगा the habit के अनुसार, यानी वहां पे आर के जगह क्या लग जाएगा? इज लग जाएगा। क्या लग जाएगा? इज। ध्यान दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट, और ये सब भूलते भी हैं, ज्यादातर स्टूडेंट भूलते भी हैं। यहाँ वर्ब के पहले प्रीपोजिशन के पहले प्रयुक्त नाउन के अनुसार यानी हैबिट के अनुसार होगा। Number point, the the plus adjective के साथ प्लुरल वर्ब का प्रयोग होता है, क्योंकि ये प्लुरल बन जाता है। जैसे the plus adjective equal to plural verb. यहाँ देख सकता है the poor is becoming poorer, गलत, the poor are becoming poorer, ये आपका करेक्ट हो जाएगा। तो जितना भी आप लोग याद रखें the plus adjective, वहां पे आपका आर यानी प्लुरल वर्ब का प्रयोग हो जाता है। मेनी प्लस ए, ये खतरनाक इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। वैसे सारे खतरनाक है, बट इससे भी खतरनाक, सारे चीज भी खतरनाक, ये भी खतरनाक ही है। Many plus a by an तथा मोर देन वन के बाद सिंगुलर काउंटेबल नाउन तथा सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होता है। तो क्या हो जाएगा? Many by many plus a by an या more than one plus singular countable noun plus singular verb. जैसे many a boys have come, गलत, many a boy has come, many a boys has come. उसी प्रकार more than one boys have come, गलत है, more than one boy has come, ये आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़िए ग्यारहवां पॉइंट, Several, both, many, various, a few के बाद प्लूरल नाउन तथा प्लूरल वर्ब का प्रयोग होता है। अर्थात several, both, many, various, a few plus plural noun plus plural verb. Example भी आप देख सकते हैं, both the child is intelligent गलत, both the children are intelligent. इसी प्रकार several issue is likely to come controversial गलत, several issues are likely to come controversial, ये करेक्ट हो जाएगा। और आज का अभी बहुत ही खतरनाक आने वाला है, यदि दो सब्जेक्ट यदि दो subject not only but also neither dot dot nor तथा इधर डॉट डॉट और से जुड़े हों तो वर्ब अपने नजदीक वाले सब्जेक्ट अनुसार, ये कंफ्यूज ज्यादातर वही ये वाला कंफ्यूज करता है कि किसके अनुसार लगाए, क्योंकि उसमें वहां टुगेदर विथ वाला पढ़े थे कि पहले सब्जेक्ट के अनुसार लगता है, यहाँ पे नजदीक वाले सब्जेक्ट के अनुसार होता है। तो ध्यान दीजिएगा, दो सब्जेक्ट यदि not only but also neither nor either or से जुड़े हों तो वर्ब अपने नजदीक वाले सब्जेक्ट के अनुसार होता है। Neither you nor I are willing to do it गलत, क्योंकि आई के अनुसार लगता तो क्या हो जाता, neither you nor I am willing to do it. इसी प्रकार इधर यू और he have do it, have to do it, ये क्या होगा, गलत हो जाएगा। Either you and he has to do it, option, option बोलते हैं, ये ऑप्शन ऑप्शन बोलते बोलते दिमाग में ऑप्शन ही आ जाता है। आगे बढ़ते तेरहवां पॉइंट, बॉडी वन तथा थिंग से बने प्रोनाउन यानी समबडी, एनीवन, एवरीथिंग के साथ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होता है। जैसे everybody know that the earth is round, तो यहाँ हो जाएगा everybody knows that earth that the earth is round. इसी प्रकार someone have stolen my pen, नहीं, someone has stolen my pen. Everything have its own importance, importance, तो everything has its own importance. आगे है लास्ट और खतरनाक, वर्तमान के अनफुलफिल्ड विश, कंडीशन, डिजायर को व्यक्त करने के लिए if, as if, I wish के बाद वर्ब के रूप में सिर्फ और सिर्फ वर का प्रयोग होता है, चाहे सब्जेक्ट किसी भी नंबर या पर्सन का ही क्यों ना हो। खतरनाक, ध्यान दीजिए, खतरनाक, यानी अनफुलफिल्ड जो जैसे if I was a bird, ये नहीं होगा, if he were a bird. इसी प्रकार I wish I was a bird, नहीं, I wish I were a bird, if I were a bird I would fly. तो ये सारी चीजें आप देख सकेंगे और बहुत ही खतरनाक पॉइंट है, ये ध्यान रखिएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में और भी चीजें लाएंगे। इसके लिए आप लोग यहाँ पे प्रैक्टिस भी एक्सरसाइज के लिए दे दिए और आंसर भी आप बगल में देख सकेंगे, ठीक है। आप मिला लीजिएगा आंसर, यहाँ पे आप देख सकेंगे वीडियो के अंदर में। आप इसको बना के देखिए, आपका कॉन्फिडेंस बूस्टअप हो जाएगा। तो आप क्वेश्चन भी बनाइए और आंसर भी हम आपको यहाँ पे देख भी सकते हैं, बगल बगल में आपका आंसर भी दिया हुआ है, ठीक है। आप मिला लीजिए, बना बना के देखिए और लगातार मेहनत करते रहिए, क्योंकि एक बार ठान लिए कुछ करने का तो नहीं रुक जाने का। हम लगातार grammar का सेक्शन ला रहे हैं, सेशन ला रहे हैं, सेक्शन बाय सेक्शन यानी सेशन बाय सेशन वीडियो को दे रहे हैं, बट आप लोग यानी सेशन बाय सेशन नहीं देख रहे हैं। तो प्लीज़ देखें और अधिक से अधिक दोस्तों तक फैलाएं, क्योंकि हम आप लोग के लिए जबरदस्त वीडियो लाते हैं, कम समय में ज्यादा नॉलेज देते हैं। फिर भी कहते हैं ना कि अच्छे के साथ अच्छा होता है, बट आप प्लीज मेरे लिए कुछ थोड़ा सा तो ध्यान दीजिए। आप लोग से कुछ भी डिमांड नहीं करते, सिर्फ वीडियो को देखें, आप अपने जीवन में लाभ उठाएं और अपने जीवन में सक्सेस करें, यही हम आपसे चाहते हैं। Thank you very much.